पर फिर से मुसिबत शूटिंग और रिलीस जेट आगे बढ़ सकती है सल्मान खान के फिल्म दबंग 3 लंबे समय से टलती आ रही है इसके पीछे बड़ी वज़ा है कि सल्मान खान वैक टो बैक फिल्मों में वेस्थ है खबर ते कि सल्मान भारत और दबंग 3 की शूटिंग साथ साथ ख़द्म करेंगे लेकिन ताज़े खबरों की माने तो फिलाल सल्मान सर्फ भारत की शूटिंग कर रहे है जबकि दबंग 3 की शूटिंग एक बार फिल टल चुकी है भारत की शूटिंग सेडियूल में अभी काफी बदलाव किया जा रहा है क्योंकि प्रियोंका चोपडा ने बीच में इस फिल्म को अलविदा कह दिया अब फिल्म से काट्रिना कैप जूट चुकी है परहाल भारत 2019 एड के मौके पर रिलीज होगी लहाजा फिल्म पर पूरे जोरो शोरों से काम चल रही है वही दबंग 3 फिलाल बैक सीट पर जा चुकी है अब फॉर्म है कि दबंग 3 किसमर 2019 पर रिलीज हो सकती है लेकिन शायद ही तारिक चुने अब देखने ये है कि ये फिल्म टल कर कहा जाती है और किस डेट में रिलीज होती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपकी इस पर त्यारा है कमेंट करके बताएं और देखते रहें बॉलिग ग्राड इस्टूडियोज झाली pendव जाती है उ मेंटाराई फ़िए नहींग ऑनी बॉलिग